नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास dramatic work, जो कि डिफाइन किया गया है कॉपीराइट एक्ट के अंडर सेक्शन 2 क्लॉज एच के अंडर, जिसमें कि कहा गया है a piece of recitation dramatic work है, कोरियोग्राफिक वर्क और एंटरटेनमेंट इन डम शो वो भी dramatic work है, और सीनिक अरेंजमेंट और acting form of which is fixed in writing, ठीक है ना, कि सीनिक या सीन दृश्य जो है उसको अरेंजमेंट हो या एक्टिंग फॉर्म जिसको कोई लेकर फिक्स्ड इन राइटिंग जो राइटिंग में हो, but does not include a cinematograph film. तो याद रखिएगा जो मूवीज़ या फिल्म है उनको एज ए होल यानी कंप्लीट यूनिट की तरह देखा जाए तो उनको जो है वो dramatic work में इंक्लूड नहीं किया गया है और उसे अलग से डिफाइन किया गया है। तो हम यहाँ पर कहें कि ये dramatic work जो है टर्म, ये थोड़ा सा पुरानी है, है ना। जैसे स्टेज होता था या थिएटर होता था, उस पर एक्टिंग करते थे लोग, या जो एक क्या कहते हैं डम शो जो होते थे, है ना, मूक अभिनय जिसे कहा जाता था उसको लेकर, या प्ले या इस तरह से जो कैरेक्टर प्ले किए जाते थे, ये थोड़ा पुराना है। नया जो है वो सिनेमेटोग्राफ फिल्म है, जो उसने कहा कि इसमें इंक्लूड नहीं है, उसको सेपरेटली जो है वो कवर किया गया है। तो इस तरह से इन सब चीज़ों को जो dramatic work जो है उसके अंदर इंक्लूड किया गया है और उनको कॉपीराइट प्रोटेक्शन दी गई है। इसमें किसी टीवी सीरियल में कोई एक्टर जो परफॉर्म करता है उसकी एक्टिंग, या किसी मूवी में कोई एक्टर परफॉर्म करता है उसकी एक्टिंग, वो भी इंक्लूड होती है। याद रखिएगा, मैं यहाँ कह रहा हूँ कि किसी फिल्म में काम करता है जो एक्टर उसकी एक्टिंग, फिल्म जब मूवी जो है उसको एज ए कंप्लीट यूनिट जो है वो नहीं इंक्लूड कर रहा हूँ यहाँ पर मैं, पर उसके अंदर जो एक एक्टर है उसकी एक्टिंग को मैं इंक्लूड कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो जैसे कि इसमें कहा गया है डेफिनेशन में रेसिटेशन, रेसिटेशन यहाँ मतलब है टू से समथिंग, कुछ कहना। स्टेज में चढ़कर आप कुछ कहते हैं, जैसे कोई पोइट्री कहते हैं या गद्य कहते हैं, या प्रोज जिसे कहते हैं, तो वो सब चीज़ें इसमें इंक्लूड होती थी कि भाई उनको भी कॉपीराइट प्रोटेक्शन मिल सकता है। सेकंड है कोरियोग्राफी। अब ये जो है कोरियोग्राफी वो नाचने से संबंधित है कि भाई नाचते वक्त आपका स्टेप कैसे होना चाहिए, कौन कौन सा स्टेप परफॉर्म करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। पर इसमें आपको कॉपीराइट प्रोटेक्शन तब मिलेगा जब वो जो स्टेप है सारे वो आपने लिखित रूप में अरेंज किए हैं, यानी आपके पास वो लिखित रूप में होने चाहिए। उसी के साथ डम शो है, यानी मूक अभिनय, जिसमें आप बोलते नहीं हैं बट स्टिल परफॉर्मिंग, आप परफॉर्मेंस दे रहे हैं, आप अपना प्रदर्शन कर रहे हैं कला का, पर आप बोल नहीं रहे, तो उसमें भी आपके जो जेस्टर हैं, जो भी आपका मूवमेंट है वो भी जो कॉपीराइट प्रोटेक्शन हो सकती है उसमें मिल सकती है अगर वो ओरिजिनल है तो। नेक्स्ट है सीनिक, यानी दृश्य से संबंधित है ये। कोई ऐसा दृश्य हो या कोई इस तरह की कोई भी आपने कोई अरेंज की हो चीज़, है ना, जो आपने बनाई हो, तो उसमें भी कॉपीराइट हो सकता है। अगेन वो ओरिजिनल होनी चाहिए, जो कि लिखित रूप में हो उसको भी प्रोटेक्शन दी जा सकती है। इसमें दोस्तों जो बैले होता है, जो कि पश्चिमी देशों में एक तरह से आप समझ लीजिए कि एक तरह का एक डांस है, वो एक टाइप ऑफ डांस है या एक तरह की आ, नाचने की एक कला है, उसको भी जो है कॉपीराइट मिल सकता है। और लास्ट में है दोस्तों एडेप्टेशन ऑफ dramatic work, यानी कि जो भी आप dramatic work कर रहे हैं उसका अडेप्टेशन। अब इसका अडेप्टेशन से क्या मतलब है कि जो भी dramatic work है अगर उसको आप नॉन ड्रामेटिक में कन्वर्ट कर दें तो उसको कहा जाता है अडेप्टेशन, ठीक है जी। जैसे कि कोई ड्रामा परफॉर्म हो रहा है और आप चाहते हैं कि आप उसे लिखें और ये किसी अखबार, किसी न्यूज़पेपर, मैगजीन, पीरियोडिकल या कहानी के रूप में या कैसे भी आप चाहें उसको प्रेजेंट करें तो वो उसका अडेप्टेशन हो जाएगा कि वो परफॉर्मेंस की एक विधा है पर आप उसको लिखना चाहते हैं, आप उसको उसके दूसरे रूप में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो ये जो है वो अडेप्टेशन होगा। तो ये है दोस्तों एक्सप्लेनेशन ड्रामेटिक टर्म का। धन्यवाद।